नमस्कार जोहार सभी साथियों को स्वागत है आप सबका एक बार फिर से जिस प्रकार से विधान सभा चल रहा है और जिस प्रकार से ओपोजिशन सरकार को घेर रही है नियोजन नीती को ले करके और साथी साथ परिक्षा नीमावली जिस पे पहुँछ जादा चर्चाएं हो परिक्षा नीमावली के बात हम लोग करें तो बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स ऑपोजिशन पार्टी बड़े बड़े कोचिंग संचालक यह सब अपने अपने तरीके से अपनी अपनी बात रख रहे हैं ठीक है और इन सब का कुछ न कुछ स्वार्थ है सेल्फ इंट्र नीमावली पर बहुत जादा च्हाती पीट रहे हैं अरे क्या कर दिया ये कर दिया वो कर दिया लेकिन जितने भी छात्र है आप लोग एक बात ध्यान दीजिए बहुत जादा से परिशान होने वारी कोई बात नहीं है जितने भी लोग थे जो एक्जामिनेशन डिले करना एक्जामिनेशन रद करवाना चाहते थे और जो लोग बार बार लोगों को सणकों पर आने के लिए आमंतरित करते हैं प्रोटेस्ट करना ये करना वो करना है ऐसे लोगों पर बस लगाम लगाया जाएगा बस इतना आप लोग ध्यान में रखिए ठीक है इस नीमावली के तहत बस उन लोगों पर लगाम लगाया जाएगा ताकि वो लोग अननिसेसरी किसी को दिख भ्रमित ना करें क्योंकि आपको पता है जितने भी नेता लोग है को सब का यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल पर आ करके लोग हर दिन कुछ भी उल्टा-पुल्टा workout बगते रहते बिनन सिरफ पहर की बात करते रहते कभी ओषी गोले करके तो कभी निमावली को ले करके कभी 6040 को ले करके depth में नहीं जाना है पता नहीं करना है क्या है नहीं यह कुछ है कुछ है भी की नहीं लेकिन unnecessary बस mahal create करना है तो उस पर लगाम लगेगा ठीक है इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है परिशान होने वाली कोई बात नहीं है एक जगा लिखा हुआ था कि अगर कोई भ्रामक परचार करता है बिना किसी तथेके परचार करता तो उस पर कारवाई होगी बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि JPSC में लगातार 15-25 लोग पास हो गए थे अगर CGL में उस तरीके से होगा तो अब तो हम लोग आवाज भी ने उठा पाएंगे तो ऐसी कोई बात नहीं है अगर CGL में 20-25 रॉल लंबर एक साथ पास हो जाएंगे तो उस पर 100% आवाज उठेगा वो भ्रामक नहीं है आप अगर इस चीज को लेकर के आवाज उठाएंगे तो यह तथ्या आधारित है क्योंकि लोग लगातार कैसे पास हो सकते है तो इस पर जाच होगा ठीक है इस पर ऐसा नहीं कि आप पर कारवाई हो जाएगी तो बोलने वाले बहुत कुछ बोलते हैं ठीक है उनको पता है कि जारकंड में सच सुनने की चंता बहुत कम लोगों में है तो लोग जूट को फैल आते रहते हैं तो परिशान होने वाली बात नहीं है इस नीमावली को ले करके कुछ धांदली वगएरा होगा कुछ भी गड़बड सरबड होगा तो 100% उस पर आवाज उठाई जाएगी अब तूसरी बात करते हैं नियोजन नीती को ले करके बहुत सारे लोग परिशान फिर से हैं कि जिस तरीके से भाजपा विधान सभा में कर रही है कि सरकार बैक फूट पर आईगी तो ऐसा कभी नहीं होता है सरकार बैक फूट पे नहीं आती है इस छोटे मोटे धरने प्रदर्शन और ड्रामा से कोई भी सरकार बैक फूट पे नहीं आती है और किसी पर प्रकार का конфusion मन में नहीं रखना है नियोजन नीती को ले करके पॉलिटिक्स अभी आके लगातार होते रहेगा वाला है आप लोगों से रिक्वेस्टे किसी प्रकार के दूविधा में आपको नहीं रहना है लगातार अपनी तयारी करते रहें पढ़ाई करिए जो लोग आपको डिमोटिवेट कर रहें स्टार्टिंग से वो करते रहेंगे उन सबका अपना अपना एजंडा है उसमें कि उस पर ध्यान देने की आवशक्ता नहीं है ठीक है मिलते हैं किसी और वीडियो में टेक केर गुडबाई